कि acidity का, जो acidity character order क्या है, methane का, सबसे less, फिर alkyne हो जाएगा, then ammonia, then alkyne, बताया था ना आपको गाईज़, alkyne हो गया, उसके बाद आपका roh हो गया, then hoh हो गया, then poh हो गया, then cs3 cwh हो गया, then phcwh हो गया, यह order बताया था ना आपको, थोड़े गंदी writing होगी, लेकिन मैं बोल र होगा, यह alkyne, alkyne, ammonia, ns3, alkyne, roh, hoh, phoh, right, phenol, cs3, cwh, phcwh, benzoic acid, right, तो हमेशा phenolic वाला जो है, वो benzoic acid वाले components है, तो less होगा, so अगर मैं इनके group बना दिया, और इनके group बना दिया, तो इसमें आँख बन करके मैं कहा दूँगा, 3 और जो 4 हैं, इनका आपस नहीं पता आपस मुझे जादा खीच नहीं नहीं है, आप वैसे इन से भी compare करके देख सकते हैं कि कौन जादा stable आ रहा है, लेकिन मैं भी direct answer लिखाल रहा हूँ, ताकि थोड़ा comparison जल्दी भी हो जाए question, देखे, इन दोनों में देखे, यह benzoic acid है, इसमें मैंने CS3 जाड़ दिया, यान प्लस आई, effect थोड़ा कम पढ़ रहा होगा, लेकिन फिर भी activating तो है na, EDG group हो गया, तो यह इसका basicity character, sorry, decrease कर रहा है, basicity बढ़ा रहा है, इलेक्टोन पुश कर रहा है ना ring में, तो क्या हो जाएगा, थर्ड और फॉर्थ में थर्ड जादा acidic होगा, देन फॉर्थ, obviously समल में अब 1 और 2 में देखें, यह phenol है, यह Cl है, मैंने आपको क्या बता था, कि Cl, minus i effect शो कर रहा है, due to the electrone negativity of chlorine, लेकिन lone pair की विदे से, plus m effect भी है, याने overall, यह electron को, sorry, यह push भी कर सकता है, लेकिन, सिर्फ halide की case में क्या होता है, minus i is greater than plus m, क्यों होता है, अगर आपको समझना है, इस कि y minus i effect is greater than plus m effect, यह आविश chemistry से इस तरह सर्च करेंगे न, कुछ, तो मिल जाएगा आपको, मैं कोशिश करूँगा, इसके वीडियो के description box में भी डाल दूँगो, वीडियो, तो overall क्या कर रहा है, minus i effect का जादा है, याने overall, यह EWG है, electron को खीच रहा है, ring के बाहर, तो acid character बढ 3, 4, 2, 1, option क्या होगे आपका, A, I hope guys आपको समन्माया होगा,